नमस्कार दोस्तों, मैं नेहा, मेरे यूट्यूब चैनल tech education with Neha में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के सामने trade ICTSM second year का Question paper प्रैक्टिकल exam का, जो भी दो दिन के बाद है, प्रैक्टिकल exam का Question पेपर लेकर आई हूँ। तो जो भी बच्चे इंटरेस्टेड हैं ज़रूर मेरे वीडियो में आखिरी तक बने रहें। ये 2021 में आया हुआ पिछले साल का ये पेपर है। तो ये देखिए आप, सबसे पहला यहाँ पर आप देख सकते हैं, पहला QUESTION है, ये समय तो आठ घंटे और मार्क्स ढाई सौ नंबर का है। किन्हीं पांच प्रश्नों के उत्तर दीजिए। नंबर ऑफ QUESTION यहाँ पे छः हैं, किसी पांच के आपको आंसर करने हैं। पहला जो QUESTION है, एलसीडी प्रोजेक्टर को कम्प्यूटर पर सेटअप तथा कॉन्फ़िगर कीजिए, है ना। Setup and configure LCD projector on computer. अपने कम्प्यूटर में एलसीडी प्रोजेक्टर को क्या करना है, सेटअप करना है और कॉन्फ़िगर करना है। सेकंड QUESTION है, क्रिए लाइनक्स में एक नया यूज़र तथा ग्रुप बनाइए और डिलीट करिए। मतलब लाइनक्स जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उसमें क्या करना है, एक नया यूज़र बनाना है, ग्रुप क्रिएट करना है और फिर उसको क्या करना है, डिलीट करना है। तो उसमें कमांड्स लगते हैं, तो उन उन कमांड का यूज़ यहाँ पर करना है। इंग्लिश में है create and delete a new user and group in Linux. ठीक है, ये नंबर QUESTION थर्ड को हम देखते हैं। इंटरनेट में एक ईमेल अकाउंट बनाएं तथा अपने मित्र को एक ईमेल भेजें। इंटरनेट पे क्या करना है, ईमेल अकाउंट बनाना है और अपने उसको फ्रेंड को क्या करना है, ईमेल भेजकर आपको दिखाना है, लिखना भी है, दिखाना भी है, देन आखिरी में आपको वाइवा भी देना है। QUESTION नंबर फोर है, हब स्विच का उपयोग करते हुए कम से कम तीन कम्प्यूटर का एक लैन कनेक्शन सेटअप कीजिए। हब और स्विच एक कनेक्टिविटी डिवाइस है जिनका उपयोग करके आपको क्या करना है, तीन कम्प्यूटर को लैन के साथ कनेक्शन सेटअप करना है। ठीक है, setup a LAN connection of at least three computer using hub and switch. यहाँ पर है QUESTION नंबर फाइव, कम्प्यूटर में एक लेज़र प्रिंटर को इंस्टॉल करना तथा उसका क्या करना, टेक्स्ट डॉक्यूमेंट को प्रिंट करना। क्या करना है, कम्प्यूटर में एक लेज़र प्रिंटर को क्या करना है, इंस्टॉल करना है और एक ठो कोई भी डॉक्यूमेंट आपको प्रिंट करके दिखाना है। ठीक है, यहाँ है install a laser printer on computer and print a text document. एक टेक्स्ट डॉक्यूमेंट क्या करना है, प्रिंट करके आपको दिखाना है। कैसे कैसे इंस्टॉल किया जाता है, सारे उसके जो पॉइंट्स हैं, स्टेप हैं, उनको आपको करके भी दिखाना है एंड जो कॉपी मिलेगा आपको लिखने के लिए उस पर भी आपको लिखना है। यहाँ है question number six, install broadband DSL modem.
on computer for internet. ठीक है, इंटरनेट के लिए कंप्यूटर में एक ब्रॉडबैंड मॉडेम क्या करना है, इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने से आपके लिए क्या करना है, इंटरनेट के लिए ये करना है। तो ये छः QUESTION है, किन्हीं भी पाँच के आपको आंसर करने हैं। ठीक है, ये आया हुआ पेपर है, तो ये आप देख सकते हैं nd year का ICTSM का ये पेपर है। तो जिनको भी अभी पेपर देना है ज़रूर इसको एक बार देख कर जाएं QUESTION, क्योंकि रिपीटेड होता है। मैक्सिमम, मैक्सिमम टाइम पे ये जो है रिपीट सारे जो QUESTION हैं वो रिपीट होते हैं। तो हो सकता है कि यही QUESTION इसमें से छः में से एक या दो आपके में आ जाए, तो ज़रूर ये देख कर जाइए। आज के वीडियो में दोस्तों इतना ही। ऐसे ही वीडियो अपडेट्स लेकर मैं आपसे फिर मिलूँगी। अगर मेरा वीडियो पसंद आया तो दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए, Like ज़रूर कीजिए और जो यूज़र नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you guys.